Hello viewers, welcome back on my YouTube channel blissedu learning by Nisha. इस वीडियो में हम Economics का most important topic investment multiplier and other multiplier को डिस्कस करने वाले हैं। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। सभी डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में D triple S B, K V S, N V S, U G C NET, U P T G T, P G T, assistant professor and other state exam में इस टॉपिक से रिलेटेड दो से तीन क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हम इन टॉपिक से रिलेटेड डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन जो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं उन सभी क्वेश्चंस को एक एक करके इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। एक क्वेश्चन से पाँच से छः क्वेश्चन कैसे तैयार करने हैं, कैसे आपको तैयारी बहुत अच्छे से करनी है, वो सारी चीज़ें मैं एक एक करके इस वीडियो में डिस्कस करने वाली हूँ। तो ये वीडियो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल एंड यूजफुल होने वाली है। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए ताकि आपकी तैयारी की जीत बहुत ही अच्छे से हो सके। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन में कहता है कि अगर एमपीसी 0.75 है तो मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है, एमपीसी, और आपको बोलता है मल्टीप्लायर की वैल्यू निकालना। तो आपको मल्टीप्लायर का कौन सा फॉर्मूला लगाना है, K is equals to one upon one minus MPC. फिर आपको क्या करना है, एमपीसी की वैल्यू पुट करनी है। तो एमपीसी की वैल्यू क्या है, 0.75। अब देखिए one minus zero point seven five क्या हो गया, 0.25। डेसिमल हटेगा, ऊपर क्या आएगा 100, तो हंड्रेड बाई ट्वेंटी फाइव क्या हो गया 4। तो यहाँ पर मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या हो गई 4। बट अगर सपोज इसी क्वेश्चन के अंदर आपको बोलता, अगर आपको एमपीएस गिवन होता, अगर आपको बोलता कि एमपीएस है, सपोज मैंने बोला कि क्वेश्चन में एमपीएस 0.5 है और बोलता मल्टीप्लायर की वैल्यू निकालो, तो आप मल्टीप्लायर का कौन सा फॉर्मूला लगाते हैं, वन अपॉन एमपीएस, और एमपीएस की वैल्यू क्या है 0.5। आपने डेसिमल हटाओगे ऊपर क्या हो जाएगा 10, तो टेन बाई फाइव क्या हो गया 2। तो इस केस में मल्टीप्लायर का की वैल्यू क्या हो जाएगी 2। तो डिपेंड करेगा कि आपको क्वेश्चन में गिवन क्या है। अगर एमपीसी गिवन है तो मल्टीप्लायर का फॉर्मूला यूज करेंगे one upon one minus MPC, और अगर एमपीएस गिवन है तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा वन अपॉन एमपीएस। इसके अलावा आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर का कॉन्सेप्ट किसने डेवलप किया, इस इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर के कॉन्सेप्ट को किसने दिया। वन मार्क में क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। तो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर के कॉन्सेप्ट को डेवलप किया था जे एम केन्स ने, यानी उनका पूरा नाम था John Maynard Keynes. John Maynard Keynes ने इस इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर के कॉन्सेप्ट को दिया था। यहीं से क्वेश्चन आता है कि इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की वैल्यू किस किस पर डिपेंड करती है, तो obviously depend on two value, MPC and MPS. Next question आता है यहाँ से आपसे कि एमपीसी और एमपीएस की मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है। बेसिकली आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बताइए एमपीसी की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू। तो एमपीसी और एमपीएस आपको ध्यान रखना है, एमपीसी और एमपीएस यानी marginal propensity to consume and marginal propensity to save, इन दोनों की ही मिनिमम वैल्यू क्या होती है जीरो और मैक्सिमम क्या होती है वन। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि बताइए मिनिमम वैल्यू ऑफ एमपीसी क्या होती है zero, maximum value of MPC क्या होती है one, minimum value of MPS क्या होगी zero, maximum value of MPS क्या होगी वन।
यहीं से नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि बताइए इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की मिनिमम वैल्यू क्या होगी। तो देखिए आप इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की मिनिमम वैल्यू तभी बता पाएंगे जब आपको एमपीसी की मिनिमम वैल्यू पता होगी। तो आपको सिंपल क्या करना है, एमपीसी का फॉर्मूला रखना है। तो क्या होता है, one upon one minus MPC. अब देखिए अगर आपको एमपीसी की मिनिमम वैल्यू पता है तभी तो आप तो इसकी मिनिमम वैल्यू निकाल पाएंगे। तो आपको पता है कि एमपीसी की मिनिमम वैल्यू क्या होती है, जीरो। तो one divided one by one क्या होगा, वन। तो आपको ध्यान रखना है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की मिनिमम वैल्यू क्या होगी, one. Very important question, exam में डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि एमपी इसकी मल्टी मल्टीप्लायर की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। तो ऑब्वियसली आपको क्या करना है, आपको एमपीसी की मैक्सिमम वैल्यू पता होनी चाहिए। तो एमपीसी की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, वन। अभी आपने पढ़ा ना इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, वन। तो आप फॉर्मूले में जब वन पुट करेंगे तो वन डिवाइडेड बाय जीरो क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट। ठीक है, तो आपको तीन से चार क्वेश्चन याद रखने हैं। पहला, एमपीसी और एमपीएस की मिनिमम और मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है। तो एमपीसी और एमपीएस की दोनों की मिनिमम वैल्यू होती है जीरो, मैक्सिमम होती है वन। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर की मिनिमम वैल्यू क्या होती है। तो इसकी मिनिमम वैल्यू होती है वन और मैक्सिमम वैल्यू होती है इन्फिनिटी। क्वेश्चन आता है इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर को किसने दिया था, तो उसको दिया था जेएम केन्स ने, जॉन मेनार्ड केन्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर जो है किस पर डिपेंड करती है, it depend on both the variables MPC and MPS. तो इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है आपसे second number, which of the following causes leakage in multiplier. इनमें से किसकी वजह से मल्टीप्लायर में लीकेज होगा। मल्टीप्लायर में लीकेज का मतलब क्या है कि इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर कम होगा। इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर कम होने का मतलब है कि इकोनॉमी में इनकम क्या होगी, कम होगी। ठीक है, इसका मतलब क्या है, इनकम क्यों कम हो रही है, क्योंकि इन्वेस्टमेंट कम हो रहा है। आपको बोलता है कि मल्टीप्लायर में लीकेज कब होगा, तो मल्टीप्लायर में लीकेज का सिंपल मतलब है कि आप इन्वेस्टमेंट कम कर रहे हो, इनकम कम जनरेट हो रही है। तो पहला ऑप्शन क्या था, हाई एमपीएस। बिल्कुल, अगर आप सेविंग्स, हाई एमपीएस का मतलब है कि आप अपनी इनकम में चेंज होने की वजह से सेविंग टेंडेंसी बढ़ा रहे हो, यानी आप सेव ज़्यादा कर रहे हो। देखो अगर सेविंग ज़्यादा करोगे तो ऑब्वियसली इन्वेस्टमेंट क्या करोगे, कम, और इन्वेस्टमेंट कम होगी तो इनकम क्या होगी, कम, और इनकम कम होगी तो मल्टीप्लायर क्या आएगा, कम, तो मल्टीप्लायर में क्या होगी, लीकेज। तो यानी ये वाला ऑप्शन क्या है, करेक्ट है। ऑप्शन बी कहता है मोर इम्पोर्ट्स प्रोपेंसिटी, यानी आपकी इंपोर्ट करने की प्रोपेंसिटी क्या है, ज़्यादा। देखिए अगर आप दूसरी कंट्री से ज़्यादा इंपोर्ट करेंगे तो ऑब्वियसली आपकी कंट्री से पैसा क्या हो जाएगा, आपकी कंट्री से पैसा क्या होगा, आउटफ्लो होगा। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं अगर आप दूसरी अपनी दूसरी कंट्री से इंपोर्ट करें, आप अपनी कंट्री में प्रोडक्शन क्या कर रहे हैं, कम। प्रोडक्शन कम होने का मतलब है कि आप अपनी कंट्री में इन्वेस्टमेंट क्या करें, कम, और इन्वेस्टमेंट कम होगी तो इनकम भी क्या होगी, कम, तो इसकी वजह से भी क्या होगा, लीकेज हो गया। तो यानी दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। अगर एमपीएस क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया, अगर एमपीएस ज़्यादा होगा तो भी लीकेज होगा और साथ साथ अगर इंपोर्ट ज़्यादा करेंगे तो भी लीकेज होगा, तो यानी option number C is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर का कॉन्सेप्ट किसने प्रोपाउंड किया, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर के कॉन्सेप्ट को किसने प्रोपाउंड किया, तो इस कॉन्सेप्ट को प्रोपाउंड किया था, वेरी इंपॉर्टेंट और डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, उनका नाम था आर एफ काहन, ठीक है। आपको ध्यान रखना है एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर के कॉन्सेप्ट को दिया था आर एफ काहन ने। अब यहाँ पे देख रहे हैं दो क्वेश्चन है, अगर पूछा जाए इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर किसने दिया तो आंसर हो जाएगा जे एम केन्स, लेकिन अगर पूछा जाए कि एम्प्लॉयमेंट मल्टीप्लायर को किसने प्रोपाउंड किया, उसका प्रतिपादन किसने किया, तो आंसर हो जाएगा आर एफ काहन, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डायरेक्ट आते एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है in which situation the value of multiplier is always one. किस सिचुएशन के अंदर मल्टीप्लायर की वैल्यू हमेशा वन होगी। तो इस क्वेश्चन को देखो आप गेस भी कर सकते हो। कहता है कि मल्टीप्लायर की वैल्यू हमेशा वन कब होगी, तो ऑब्वियसली जब मल्टीप्लायर कैसा होगा, balanced budget multiplier. Balance budget multiplier का मतलब है कि गवर्नमेंट के पास जितना भी रेवेन्यू आया, ऑब्वियसली गवर्नमेंट को रेवेन्यू कहाँ आता है, कहाँ से आता है, टैक्स से आता है। तो गवर्नमेंट के पास जितना भी रेवेन्यू आया उस सारी इनकम को, यानी उस सारे रेवेन्यू को गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, पब्लिक पर खर्च कर दिया, पब्लिक पर एक्सपेंडिचर कर दिया। तो यानी सपोज अगर मान लीजिए गवर्नमेंट के पास थाउजेंड करोड़ आया तो गवर्नमेंट ने थाउजेंड करोड़ ही क्या कर दिया, खर्च कर दिया, तो मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन। तो आपको ध्यान रखना है कि बैलेंस बजट मल्टीप्लायर का मतलब क्या है, मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या है, वन है। तो क्वेश्चन क्या था, मल्टीप्लायर की वैल्यू हमेशा कब वन होगी, जब वो बैलेंस बजट मल्टीप्लायर होगा। यूजीसी नेट में बहुत बार और साथ में केवीएस में भी प्रीवियस ईयर्स में पूछा गया है, तो आपको ध्यान रखना है ये क्वेश्चन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number five. Question number five कहता है if MPS is equals to zero point three and MPM यानी marginal propensity to import is zero point two. आगे कहता है सपोज अगर एक्सपोर्ट की जो एक्सपोर्ट है वो थाउ-, थाउजेंड करोड़ से बढ़ जाता है तो उसकी वजह से इनकम कितने से बढ़ेगी, अगर कौन सा मल्टीप्लायर है, फॉरेन ट्रेड मल्टीप्लायर है। यानी क्वेश्चन में सिंपल कहता है सपोज अगर फॉरेन ट्रेड मल्टीप्लायर है और एक्सपोर्ट जो है, इसको एक्सपोर्ट को हम एक्स से डिनोट करते हैं, एक्सपोर्ट कितने से बढ़ रहा है, थाउजेंड करोड़, बढ़ने का मतलब क्या है, चेंज, तो यानी चेंज इन एक्सपोर्ट कितना हो गया, थाउजेंड। और क्वेश्चन में कहते हैं एमपीएस कितना है, जीरो पॉइंट थ्री, और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू इम्पोर्ट क्या है, जीरो पॉइंट टू। तो कहता है बताओ इनकम कितनी बढ़ेगी, यानी चेंज इन वाई निकालना है। तो देखिए आपको क्वेश्चन में कौन सा मल्टीप्लायर बोला, foreign trade multiplier. Foreign trade multiplier का फॉर्मूला होता है change in Y is equals to, direct question है ये, marginal propensity to save plus marginal propensity to import into change in export. आपको सिंपल वैल्यू पुट करनी है।
तो देखिए एमपीएस की वैल्यू क्या है, क्वेश्चन में गिवन है zero point three, marginal propensity to import क्या है zero point two, change in export दे रखा है येस, कितना थाउजेंड करोड़। तो अगर आप इसको सॉल्व करोगे ये हो जाएगा one point zero five into thousand, तो आपका आंसर आ जाएगा टू थाउजेंड करोड़। यानी अगर इकोनॉमी में एक्सपोर्ट थाउजेंड करोड़ से बढ़ेगा तो उसकी वजह से नेशनल इनकम जो है वो टू थाउजेंड करोड़ से इंक्रीज करेगी, यानी option number A is correct. Very important question, exam में बहुत बार पूछा गया है। देखते हैं next question, question number six, very easiest question. Question number six जो है वो आपको KVS और NVS के एग्जाम में दो हज़ार अट्ठारह और सोलह के पेपर में देखने को मिलेगा। कहता है कि इनमें से in which of the following consumption function, किस कंजप्शन फंक्शन की में इन मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या होगी फोर, यानी कौन सा कंजप्शन फंक्शन है जहाँ पे मल्टीप्लायर की वैल्यू होगी फोर। यानी सिंपल सा मतलब है कि आपको मल्टीप्लायर गिवन है, तो एक काम करो ना, आपको कंजप्शन फंक्शन गिवन है, आप जानते हैं कि कंजप्शन फंक्शन जब भी गिवन होता है तो वाई के साथ वाली वैल्यू क्या होती है एमपीसी। तो आप सिंपल सा मल्टीप्लायर का फॉर्मूला लगाओ जिसमें एमपीसी होता है और वहाँ से एमपीसी निकाल लो, आपको पता लग जाएगा। तो मैंने मल्टीप्लायर का फॉर्मूला यूज़ किया, K is equals to one upon one minus M P C. Multiplier की वैल्यू क्या है गिवन है, इसको फोर रख लिया, divided by one upon one minus M P C, one लगा के क्रॉस मल्टीप्लाई तो हो गया four minus four four M P C is equals to one. इसको यहाँ ले जाओ और इसको यहाँ ले जाओ, तो ये कितना हो गया three is equals to four M P C. Divide करोगे तो एमपीसी की वैल्यू क्या होगी जीरो पॉइंट फोर। अब देखिए किस कंजप्शन फंक्शन के अंदर एमपीसी की वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन फाइव आ रही है, देखो यहाँ आ रही है ना जीरो पॉइंट सेवन फाइव, तो यानी बस आपको यही करना है। तो कौन सा ऑप्शन हो गया, option number C is correct, क्योंकि आपने चेक कर लिया कि एमपीसी की वैल्यू जीरो पॉइंट सेवन फाइव यहाँ पर है और बाकी किसी में नहीं है। तो ऐसा क्वेश्चन भी आपसे, इनडायरेक्ट क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। देखते हैं next question, question number seven. Question number seven में कहता है if C is equals to hundred plus zero point eight Y कर लो इसको, तो कहता है कि बताओ गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर क्या होगा। तो आपको ना कुछ मल्टीप्लायर्स याद रखने पड़ेंगे, जैसे इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर हम तीन टाइप से निकालते हैं, उसी तरीके से एक गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर होता है। तो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर को निकालने का फॉर्मूला होता है simple one upon one minus M P C. ठीक है, आपको ध्यान रखना है, जब जब भी आपको एग्जाम में बोलेगा कि गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर निकालो, उसका फॉर्मूला होता है one upon one minus M P C. Question में एमपीसी गिवन है, येस, क्योंकि कंजप्शन फंक्शन में वाई के साथ जो वैल्यू होती है वो एमपीसी होती है, तो एमपीसी कितना है जीरो पॉइंट एट, तो one divided by zero point two यानी कितना हो गया फाइव, यानी यहाँ पर जो गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या हो जाएगी फाइव, यानी option number A is correct. ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। अच्छा, यहाँ से कई और क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जैसे मान लीजिए सपोज आपको बोला है इसने, इसी क्वेश्चन में आपको दे रखा ना C is equals to hundred plus zero point eight Y, आपको बोलता है कि बताइए इस, इस क्वेश्चन के अंदर ऑटोनोमस कंजप्शन कितना है, तो ऑब्वियसली ऑटोनोमस कंजप्शन कितना है, हंड्रेड। ऑटोनोमस कंजप्शन क्या होता है, यानी मिनिमम लेवल ऑफ कंजप्शन जो आपको करना ही करना है, चाहे आपकी इनकम जीरो, अगर मैं इनकम जीरो भी रखूंगी तो भी आपको हंड्रेड रुपीज़ खर्च करने ही करने हैं फॉर सर्वाइवल, ठीक है। तो बेसिकली जो कंजप्शन है वो दोनों कंजप्शन से मिलकर बनता है, ऑटोनोमस प्लस इंड्यूस्ड। तो जो ये वाला नंबर होता है ये कहलाता है ऑटोनोमस कंजप्शन। तो यहाँ पे ऑटोनोमस कंजप्शन क्या हो गया, हंड्रेड। आपसे पूछ लिया इंड्यूस कंजप्शन क्या है, तो इंड्यूस कंजप्शन है यहाँ पे जीरो पॉइंट एट वाई। क्यों इंड्यूस कंजप्शन बोलते हैं? बिकॉज ये इनकम पे डिपेंड करता है, इनकम बढ़ती है तो ये कंजप्शन बढ़ता है, इनकम कम होगी तो इस कंजप्शन को आप कम कर देते हो, ठीक है। क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि वाई के साथ वाली वैल्यू क्या होती है, it is always MPC when the consumption, when the function is consumption function. और अगर सेविंग फंक्शन होगा तो वाई के साथ वाली वैल्यू क्या हो जाएगी तब एमपीएस। तो ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको बेसिक्स पर बहुत ध्यान देना पड़ेगा। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number eight. Question number eight में कहते हैं अगर कंजप्शन फंक्शन hundred plus zero point eight Y है तो टैक्स मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या होगी। तो टैक्स मल्टीप्लायर को निकालने का फॉर्मूला होता है minus M P C upon one minus M P C. And में मैं आपको सारे फॉर्मूले भी लिखवा दूंगी ताकि आप अच्छे से रिवाइज कर पाएँ। तो एमपीसी की वैल्यू ऑलरेडी आपको गिवन है, क्योंकि फंक्शन कौन सा है, कंजप्शन फंक्शन, तो वाई के साथ वाली वैल्यू क्या होती है, एमपीसी। आप वैल्यू पुट कर लीजिए minus zero point eight divided by one minus zero point eight, ये हो गया माइनस जीरो पॉइंट एट और वन में से जीरो पॉइंट एट गया, क्या बचा जीरो पॉइंट टू, डिवाइड करोगे आंसर क्या आएगा माइनस का फोर। तो टैक्स मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या होगी माइनस फोर, यानी option number D is correct. देखते हैं next question, question number nine. ये क्वेश्चन भी बहुत बार इवन यूजीसी नेट में भी क्वेश्चन, असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि मैच करिए। आपको इस साइड एमपीसी और एमपीएस दोनों की वैल्यू गिवन है, तो ऐसे क्वेश्चंस को करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है, कोई भी दो से तीन वैल्यू को चेक कर लो, बाकी अपने आप को पता लग जाती है। जैसे मान लीजिए मुझे पता है कि डायरेक्ट फॉर्मूला क्या लगता है, ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी है, मैंने फॉर्मूला लगा दिया K is equals to one upon M P S. अब देखो एमपीएस कहाँ गिवन है, इधर गिवन है सेकंड वाले में। एमपीएस की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट फाइव, इसको सॉल्व कर लो, के की वैल्यू क्या आ गई टू। तो देखो बी के साथ कौन सा मैच कर रहा है टू, यानी ऑप्शन नंबर एक। बी का ऑप्शन नंबर एक कहाँ है, एक तो यहाँ एक यहाँ है, तो यानी ए ऑप्शन गया और बी ऑप्शन गया। अब हमें सी और डी में से चेक करना है। एक काम करते हैं एमपीएस का दूसरी वैल्यू पुट कर लेते हैं। यहाँ देखो एमपीएस की वैल्यू क्या है zero point seven five, one divided by zero point seven five, decimal हटेगा ऊपर आएगा हंड्रेड, ट्वेंटी फाइव थ्री जा ट्वेंटी फाइव फोर जा, तो फोर डिवाइडेड बाई थ्री क्या होता है वन पॉइंट थ्री थ्री। तो देखिए जीरो पॉइंट सेवन फाइव के साथ ऑप्शन नंबर सी के साथ क्या मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर थ्री, तो ऑप्शन नंबर थ्री कहाँ है यहाँ पे, तो सीधा पता लग गया ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा करेक्ट, आपको इसको चेक करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस पे आपको ताकि टाइम कम लगाना है, क्योंकि बहुत ईजीएस्ट क्वेश्चन होता है, टाइम कम लगाना है आपने ना।
लास्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टेन कहता है अगर कंजप्शन फंक्शन ये है तो इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर क्या होगा। कितनी बार कर लिया हमने, सिंपल आपने मल्टीप्लायर का फॉर्मूला लगाना one upon one minus M P C. तो एम पी सी की वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट सेवन फाइव, क्योंकि कंजप्शन फंक्शन और वाई के साथ वाली वैल्यू क्या होती है, एम पी सी होती है। One divided by zero point two five यानी मल्टीप्लायर की वैल्यू क्या हो गई यहाँ पर फोर, ठीक है। तो आपको इस वीडियो में जो इंपॉर्टेंट फार्मूलाज यूज़ हुए हैं वो आपको बहुत अच्छे से करनी है। जैसे यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सबसे इंपॉर्टेंट फार्मूला की जो आपने यहाँ पर यूज़ किया है, पहला फार्मूला आपको याद रखना है कि मल्टीप्लायर के तीन फार्मूले होते हैं, change in Y upon change in I, one upon one minus M P C और वन अपॉन एम पी एस, ये तीन फार्मूला याद रखने हैं। उसके अलावा आपको पता होना चाहिए कि कंजप्शन फंक्शन जो है वो autonomous consumption plus induce consumption से मिलकर बनता है। सी के साथ जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, एम पी सी होती है। अगर आपके पास सेविंग फंक्शन है, आपके पास सेविंग फंक्शन है तो वाई के साथ जो वैल्यू होती है वो क्या होती है आपकी एम पी एस होती है, ठीक है। एम पी सी निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, कई बार पूछ लेता है, इसका फॉर्मूला होता है change in C upon change in Y. M P S निकालने का फॉर्मूला होता है change in C upon change in Y, ठीक है। आपको ध्यान रखना है M P C plus M P S किसके इक्वल होते हैं, वन के इक्वल होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आता है कि एम पी सी की मिनिमम वैल्यू क्या है, इसकी मिनिमम वैल्यू होती है जीरो, ठीक है, यानी दोनों की मिनिमम वैल्यू क्या होती है जीरो, और इनकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है वन। क्वेश्चन आता है मल्टीप्लायर की मिनिमम वैल्यू क्या होती है वन और मैक्सिमम क्या हो जाएगी इसकी इन्फिनिटी। इसके अलावा नेक्स्ट आपसे पूछता है गवर्नमेंट, यहाँ पर आ जाएगा गवर्नमेंट आपका टैक्स मल्टीप्लायर, तो गवर्नमेंट का टैक्स मल्टीप्लायर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है minus B upon one minus B, यानी minus M P C upon one minus M P C, ठीक है। इसके अलावा गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर मल्टीप्लायर निकालने का फॉर्मूला होता है one upon one minus B, आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा आपको बोले कि फॉरेन ट्रेड मल्टीप्लायर निकालो तो उसको निकालने का फॉर्मूला होता है one upon M P S plus M P M, ठीक है। तो ये कुछ मल्टीप्लायर्स है जो आपको ध्यान रखने हैं और एग्जाम्स पे बहुत बार पूछे गए हैं। तो इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी हमने डिस्कस किए थे और आने वाले इसी तरीके से वीडियो में हम और ज़्यादा डिस्कस करने वाले हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। So do like, share and subscribe my channel and also press the bell icon button to get the notification of all my upcoming videos. Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।